हेलो एवरीवन, आज है सेकंड अक्टूबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Indiabulls Housing Finance के बारे में। एक सौ अट्ठारह रुपए का ये शेयर है और एक वक्त था जब ये चौदह सौ रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा था और बहुत ही बेहतरीन कंपनी ये मानी जाती थी। काफ़ी बेहतरीन आपको ये डिविडेंड भी पे किया करता था, रेगुलर अच्छा खासा डिविडेंड भी आपको यहाँ पर मिल रहा था। एक वक्त पर यहाँ पर ये कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही थी, लेकिन उसके बाद इनके ऊपर कई सारे एलिगेशंस भी लगे और शेयर टूटना शुरू हुआ, रेड्स वगैरह भी कई हुई इनकी प्रीमाइसेस के ऊपर। और हाल फिलहाल में इस वीडियो में हम डिस्कस भी करेंगे कि भैया जिस प्राइस पे ये ट्रेड कर रहा है वो प्राइस सही है कि नहीं बाइंग के लिए, या फिर इंतजार करना चाहिए और गिरावट का। वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Indiabulls Housing Finance एक सौ अट्ठारह रुपये का ये शेयर है, तीन परसेंट का ग्रोथ हमें यहाँ पर जरूर देखने को मिला था, लेकिन एक महीने में अगर आप देखोगे तो गिरावट है ग्यारह प्रतिशत की। लगातार टूटता रहा, बीच बीच में एक दो दिन की तेजी आती रही, लेकिन वो हमेशा टूटता ही रहा। इस बार की जो तेजी है उस पर भरोसा कर सकते हैं कि नहीं, ये सबसे बड़ा सवाल है। यहाँ पर एक साल में अगर आप देखोगे तो पिछले एक साल में पचास परसेंट की गिरावट है और ये लगातार टूट रहा है। दो सौ पैंसठ रुपए से ये शेयर टूटकर नब्बे के आसपास भी पहुंचा था, लेकिन वहां से बढ़िया बाउंस बैक आ गया। अगर आपको पता हो तो कोविड के वक्त भी ये शेयर नब्बे रुपए तक ही गया था और वहां से ऐसी रफ्तार इसने दिखाई थी कि भैया तीन सौ के करीब पहुंचने वाला था ये, लेकिन दोबारा टूटना शुरू हुआ, दोबारा नब्बे के करीब पहुंचा। वापस यहां से ये क्या पोटेंशियल रखता है कि नहीं ऊपर जाने का, उसके बारे में आगे हम वीडियो में बातचीत जरूर करेंगे। लेकिन Indiabulls Housing Finance ये कंपनी तब दोबारा चर्चा में आई थी जब राकेश जी ने यहां पर इन्वेस्ट किया था। दो हज़ार इक्कीस में उन्होंने इन्वेस्ट किया था और आपको पता हो कि उन्होंने जो क्वांटिटी खरीदी थी उसके अगले ही क्वार्टर में उतनी ही उससे आधी होल्डिंग बेच दी थी उन्होंने। हालांकि शेयर में तेजी आई थी तो तेजी का फायदा उठाया था और आधी होल्डिंग बेच दी थी। और अभी भी राकेश जी के पास, मतलब राकेश जी का जो ट्रस्ट है, अभी भी उनके पास Indiabulls Housing Finance है, लेकिन क्वांटिटी बहुत कम है, एक परसेंट से भी कम की क्वांटिटी उनके पास होल्ड करते हैं। और ज़्यादातर क्वांटिटी जब शेयर में बहुत अच्छी तेज़ी देखने को मिली थी दो हज़ार इक्कीस के दौरान, उन्होंने बेचकर मुनाफा बुक किया था। और तब मैंने कई सारे वीडियोस बनाए भी थे, मैंने कहा भी था कि देखो उन्होंने प्रॉफिट बुक कर लिया है यहाँ पर, तो ये मत सोचना कि राकेश जी का इन्वेस्टमेंट है हम भी करने के लिए यहाँ पर निकल पड़ते हैं। हमेशा इस चीज़ को याद रखो कि Indiabulls Housing Finance अभी प्रेजेंट सिचुएशन में कहाँ पर स्टैंड आउट कर रहा है। अगर इंडिया बुल्स की मैं बात करने जाऊँ तो मिड कैप शेयर है ये, पाँच हज़ार पाँच सौ करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम अच्छा है, एक करोड़ चालीस, एक करोड़ छत्तीस लाख के आसपास का इसका वॉल्यूम नजर आया, अच्छी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड कर रहे हैं। लेकिन प्रॉब्लम कहां पर है? प्रॉब्लम यह है कि इनके रेवेन्यू और प्रॉफिट दोनों ही लगातार कम होते जा रहे हैं।
कंपनी का जो रेवेन्यू था 2320 करोड़ का, जो टूट कर अब रह चुका है 2075 और हर क्वार्टर में ये कम होता जा रहा है। प्रॉफिट भी अगर आप देखो तो ये क्वार्टर दर क्वार्टर कम होते जा रहे हैं और ये कंसर्न ज़रूर है यहाँ पर। हालांकि हाल फिलहाल में उन्होंने फंड रेजिंग भी करी थी, एनसीडी के जरिए फंड रेजिंग भी यहाँ पर हुआ ज़रूर था, लेकिन आने वाले दौर में जो होम लोन महंगी हो रही है, देखो कोविड के वक्त होम लोन सस्ती हो गई थी भाई साहब, हम सब, हम सब जानते हैं, काफ़ी लोगों ने फायदा भी उठाया उससे इसका, लेकिन अभी का जो प्रेजेंट सिनेरियो है उसके अकॉर्डिंग होम लोन महंगी हो रही है। अक्टूबर फर्स्ट अक्टूबर से दोबारा भैया रेट बढ़ना शुरू हो चुके हैं। और यहाँ पर गेम क्या हो रहा है आप समझिए, प्रमोटर से लेकर एफआईएल से लेकर म्यूचुअल फंड से लेकर हर कोई भाग रहा है और बहुत क्वांटिटी में बेच कर निकल रहा है। म्यूचुअल फंड की 4.23% की होल्डिंग अब 0.99 पे आ चुकी है। एक ही क्वार्टर में भैया म्यूचुअल फंड ने 3.24% की बिकवाली करी है। एफआईएल की 26.36% की होल्डिंग वो भी घटकर 25.04% पर आ चुकी है। प्रमोटर तो भैया जाहिर सी बात है, जब प्रमोटर ने पहले ही बेचना शुरू किया था इक्कीस पर, एक, एक ही क्वार्टर में जब प्रमोटर ने 12% की होल्डिंग बेची थी, और तब हमको ये आर्ग्यूमेंट दिया जा रहा था कि भैया ब्लैक रॉक जैसा बड़ा ग्रुप यहाँ पर आया है जिन्होंने खरीदारी करी है। तब भी मैंने कई सारे videos बनाए थे, मैंने कहा था कि जितना प्रमोटर ने बेचा है उतना बड़े फंड हाउसेस ने खरीदा नहीं है। In the end of the day अगर आप देखोगे तो भैया जो भी बड़े फंड हाउसेस ने बिकवाली करी है, प्रमोटर ने बिकवाली करी है, वो सिर्फ खरीदा है रिटेल इन्वेस्टर्स ने, छोटे इन्वेस्टर्स ने खरीदा है वो सारे शेयर्स मार्केट को देखते हुए। और उनको लगता है कि यार देखो शेयर तो भैया बहुत महंगा था, चौदह सौ रुपये का शेयर था, क्या दोबारा वहां पे पहुंच जाएगा? ऐसा नहीं होने वाला है। इंडिया बुल्स की मैं बात करने जाऊं तो इंडिया बुल्स में according to money control user बेचने की बात कोई नहीं कर रहा है। 60% लोग कह रहे हैं खरीदो, 40% लोग कह रहे हैं होल्ड करो। पहली चीज़ ये कि मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि हो सकता है कि आने वाले दौर में अगर, अगर बाजार थोड़ा सा और प्रेशर में रहा तो ये सौ रुपये के नीचे दोबारा भी जा सकता है। इंडिया बुल्स को लेकर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आप एक चीज़ जो कंसर्न है वो ये है कि भैया लगातार टूट रहा है, मतलब इनका जो रेवेन्यू है वो लगातार कम हो रहा है। सत्रह हजार करोड़ का रेवेन्यू तेरह पे आया, फिर दस पे आया, फिर नौ पे आया, तो ये कम हो रहा है। अभी क्वार्टरली दो हजार करोड़ रुपए का रेवेन्यू है, देखा जाए तो ये उससे भी कम का अगर हम एवरेज निकालें तो उससे भी कम है दो हज़ार बाईस से। अगर ने, अगर हम प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट भी लगातार कम होते जा रहे हैं और ये कंसर्न जरूर है, इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। इंडिया बुल्स के बारे में अगर आप देखो तो डेफिनेटली जिस प्राइस पे ट्रेड कर रहा है फोर पॉइंट सिक्सटी का पी है, बहुत सस्ता है ये, ट्वेंटी सेक्टर पी है, तो ललचाएगा काफी लोगों को ये बाय करने के लिए। लेकिन मैं कहूंगा कि एक बार ये जरूर सोचिए कि जिस प्राइस पे ट्रेड कर रहा है क्या वो वर्थ है कि नहीं, जिस तरीके के सिचुएशन से ये कंपनी गुजर रही है वहां पर आपका पैसा बनेगा कि नहीं। थर्टी थ्री परसेंट एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो, मैं अभी उनके साथ सहमत नहीं हूँ। कोई भी रेड फ्लैग भले ही नहीं है, लॉन्ग डिविडेंड अच्छा पे कर रहा है, डेफिनेटली अच्छा पे कर रहा है, अच्छा पे करता था। अभी भी अगर आप देखोगे तो जो डिविडेंड इन्होंने पे किया है दो हज़ार इक्कीस में पे किया है, बाईस में अभी तक कोई डिविडेंड पे नहीं हुआ है।
2021 में नौ रुपये का पे किया था डिविडेंड मई महीने में, 2022 में नहीं हुआ है पे डिविडेंड अभी तक। और ये डेफिनेटली कह सकते हो कि कंपनी ने डिविडेंड पे नहीं किया है अभी भी, जनरली ये कर देती है डिविडेंड पे। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो प्रमोटर, जैसे कि मैंने पहले भी कहा, सितंबर में अगर आप देखोगे तो 21.69% की प्रमोटर की होल्डिंग थी, वो घटकर हुई 9.59। म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग जो 2.44% की थी वो भी घट के हो गई 0.99। डोमेस्टिक की जो होल्डिंग 9.94% की थी वो भी घट के हो गई 8.82। एफआईएल्स की होल्डिंग, फॉरेन वालों की होल्डिंग 27.15% की थी, वो भी घट के हो गई 25.05। तो कौन खरीद रहा था? Retail investors. रिटेल इन्वेस्टर की 23.15% की होल्डिंग बढ़ के हो गई है 38.36। 15% की होल्डिंग सिर्फ रिटेल वालों ने खरीदी है। तो यही वजह है कि मैं कहता हूं कि अवॉइड करिए अभी Indiabulls Housing Finance में, और लगातार बिकवाली हो रही है। और दूसरी बात जो सबसे बड़ा कंसर्न यहाँ पर यह भी है कि बिकवाली हो तो रही है, लेकिन साथ ही साथ कंपनी के रेवेन्यू और प्रॉफिट वो भी कम होते जा रहे हैं। इसके अलावा मैं ये भी कहूँ, वीडियो को एंड करूँ उससे पहले एक और कंपनी है एल एन टी फाइनेंस, हालांकि बहुत ही दमदार कंपनी है, पचहत्तर रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है और बीच में प्रमोटर ने बहुत सारी क्वांटिटी खरीदी भी थी। और अगर आप चाहते हैं कि मैं एल एन टी फाइनेंस के ऊपर एक डिटेल वीडियो लेकर आऊँ तो कमेंट में एल एन टी फाइनेंस ज़रूर लिखेगा। जितनी ज़्यादा कमेंट आएगी उतना ही जल्दी एल एन टी फाइनेंस का वीडियो भी आ जाएगा। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आए हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Indiabulls Housing Finance के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.